Number two, write the coefficient of x square in each of the following. आपको इन सब में क्या करना है, जो एक्स स्क्वायर है उसका कोफिशिएंट लिखना है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या है, two plus x square plus x. देखिए यहाँ पर सिर्फ एक्स स्क्वायर की बात की है, सिर्फ एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट लिखना है। तो एक्स स्क्वायर के साथ कौन सा नंबर लिखा है, कोई नंबर लिखा है? नहीं लिखा ना, तो लिखिए कोफिशिएंट, सब में यही स्टेटमेंट लिखना है। Coefficient of x square is, is लिखिए या फिर इक्वल टू लिखिए। क्या है कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, यहाँ पर कुछ नंबर लिखा है नहीं, तो आप लिखेंगे वन, और साइन कौन सा लिखा है, प्लस का, तो प्लस सिंपल वन। इसका B part two minus x square plus x cube, यहाँ पर क्या पूछा है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, तो एक्स स्क्वायर के साथ क्या लिखा है, देखिए यहाँ पर कुछ नहीं लिखा है, तो वन और क्या साइन लगा है, माइनस का, तो coefficient of x square is minus one, पूरा स्टेटमेंट लिखना है ऐसा, coefficient of x square is minus one. और यहाँ पर भी coefficient of x square is सब में लिखना है, या पाई अपॉन टू, इसको बोलते हैं pi, P I pi upon two x square plus x. तो एक्स स्क्वायर के साथ क्या लिखा है, पाई। पाई की एक वैल्यू होती है, वो होती है थ्री पॉइंट वन फोर या फिर ट्वेंटी टू बाई सेवन। पाई की वैल्यू होती है थ्री पॉइंट वन फोर, ये एक नंबर है, या फिर ट्वेंटी टू बाई सेवन। आप कोई नंबर है तो क्या लिखेंगे, एक्स स्क्वायर की value, coefficient of x square is pi upon two. Fourth, root two x minus one, root two है एक्स माइनस वन, तो आपको यहाँ पर कहीं एक्स स्क्वायर दिख रहा है, नहीं दिख रहा ना, तो आप क्या लिखेंगे, ज़ीरो, क्योंकि कुछ है ही नहीं, तो हम क्या लिखेंगे, ज़ीरो।